प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे find the each of the following product इनका product करना तो first question है 4a bracket 3a plus 7b ये आपके सामने question है इसको solve करना है यानि की product करना है product का मतलब है multiply 4a का multiply 3a plus 7b में कैसे करते हैं चली देखते हैं equal का sign लगाएंगे 4a का multiply पहले 3a में करेंगे 4a multiply 3a में करेंगे ठीक है इसके बाद इसमें जब हो गया है अब इसी 4a का multiply पिलस 7b में करेंगे तो पिलस लिखेंगे और 7b लिखेंगे multiply यह 4a अब चलिए आंगे इसको solve करते हैं अभी हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था तो इस 3 का multiply इस 4 में होगा 3 4 12 कितना होता है 12 और A का multiply A में होगा तो जब power न लखी हो तो A की power 1 मान लेते हैं तो यहाँ पर भी 1 power यहाँ पर भी 1 power तो A की power 1 का multiply हुआ तो A की power हो जाएगी कितनी 2 हो जाएगी क्या बताया हुआ था होता है सेम बेस का जैसे एका तो उनकी पावर एड हो जाती है तो बन और वन तो एकी पावर हो जाएगी यहां तू पिलस यहां पर देखिए क्या बताया था नंबर का नंबर में मुल्टीपलाई 4 का 7 में multiply तो 4, 7 जा कितना होता है 28 और यहाँ पर अब देखिए B की power 1, A की power 1 अब ऐसा मत कर देना कि B की power 2 लिख दो क्योंकि यह B है और A है जब सेम होंगे यहाँ पर B भी हो तब power add होती है नहीं तो ऐसे ही लिख देते हैं दो 7, 4, 2, 8 और यह A लिख देंगे और यह B लिख देंगे यह आपका answer हो गया ठीक है न अब देखते हैं यह question number 5 6C का क्या है इसमें A, B का multiply आपको करना है A square minus B square में कैसे करेंगे तो सबसे पहले A square लिख लिए यह multiply यह A, B का इसमें तो A, B minus लिख लिजिए और B square लिख लिख लिजिए और इसी A, B का multiply is B square तो multiply लिखेंगे और यह A, B अब देखिये आँगे A की power यहाँ 2 है यहाँ पर 1 है तो A की power 2 और A की power 1 multiply में power add हो गई तो 2 और 1 कितनी हो गई 3 और V ऐसी लिख लेंगे माइनश यहाँ पर देखिए B की फार्वर two और यहां B की फारवर कितनी है 1 है तो ABCD में A पहले आता है इसलिए ये वाला A पहले लिख लिए हमने और B की फावर कितनी हो जाएगी 2 यहाँ है 1 यहाँ है तो multiply हो रहा है B की फावर हो जाएगी 2 पिलस 1 यहनि कि B की फावर 3 हो जाएगी यह आपका answer हो हो साएगा चलिए next question को देखते हैं अब देखिए exercise 6D find the product इनका भी product करना है सबसे पहले question number 1 देखेंगे 5x plus 7 इसका multiply करना है आपको 3x plus 4 में देखिए किस तरीके से करेंगे सबसे पहले यह 5x का इस पूरे bracket में multiply करेंगे मान लो यहाँ पर 5x लिखा होता तो फिर पिछली वीडियो की तरीके से यानि कि जो अभी question समझा है इसके जस्ट पहले उस तरीके से हो जाता मान लो यहाँ से 5x लिखा है और उसका multiply 3x plus 4 में करना है इस तरीके से करेंगे तो यहाँ पहले यह 3x में 5x का करेंगे multiply फिर 4 में 5x का करेंगे ठीक है अभी मान लीजिए यह जो मेरी उंगली के नीचे है यह नहीं लिखा है तो क्या लिखें यह 3x 3x multiply यह वाला 5x तो 5x का किसमे करा अभी 3x में अब 5x का करेंगे किसमे 4 में तो यहाँ पिलस है पिलस लिख लो 4 लिख लो यह और multiply यह आज आएगा 5x इसी तरीके से अब यह 7 7 का पहले 3x में करेंगे तो 7 का आप जब 3x में करोगे तो क्या हो जाएगा पिलस 3x यह लिख लो और यह 7 का multiply 7 अब यहाँ पर क्या करेंगे यह 4 में होना है पिलस 4 लिख लो और यह 7 का multiply 4 में कर दो तो 4 multiply 7 हो जाएगा अब देखे इसको सही से solve कर लेते हैं क्या बताया था नंबर का नंबर में multiply तो 5 3 जा 15 और x की पावर 1 x की पावर 1 तो multiply होने पर x की पावर हो जाएगी 2 क्योंकि add हो जाती है पावर multiply करने पर तो 3 5 जा 15 और x x की पावर 2 पिलस ऐसे यहां देखिए नंबर का नंबर में multiply 5 का फोर में 5 फोर्जा 20 और x पिलस थिरी का 7 multiply तो 7 थिरी जा 21 और यह x रहेगा पिलस 7 का फोर में 7 का फोर में कितना हो जाएगा 28 7 फोर्जा 28 अब इसको और solve करेंगे x की पावर 2 देखिए x की पावर 2 के टर्म कहीं पर भी नहीं है तो यह same लिख लो 15 x की पावर 2 अब यहां देखिए यह 20 x है और यहां पर 21 x है तो इसमें x है और इसमें x है यह like टर्म है तो like टर्म क्या होते है एड हो जाते है 20 और 21 एड करा तो यह हो गया 41 20 और 21 एड करा 41 हो गया और x और x यहां पर सिर्फ x लिखेंगे अब x की पावर 1 x की पावर 1 इसको आप x की पावर 2 मत कर देना क्योंकि यहां पर क्या है एड है X की power 2 कब हो जाता जब इनके बीच में ये multiply होता है तो power add होती है add में power add नहीं होती है ये बहुती ध्यान रखने वाली बात है यहीं पर बच्चे गलत करते हैं तो एक बार फिर से देख लीजिए 21 और 28 गरा 41 और X और X दोनों में इसलिए एक बार X लिखा जाएगा ना कि X की power 2 मत लिख देना ठीक है अब इसके बाद ये बचा 28 फिलस 28 लिख दीजिए अब ये आपका स्वाल हो गया है ये आपका answer होगा अब देखेंगे ये question number 2 question number 2 देखेंगे कैसे 4X माइनस 3 इसका multiply करना है 2X फिलस 5 में तो क्या करेंगे उसकी जैसा मान लो माइनस का ये 3 है नहीं तो 4X का पहले 2X में करेंगे फिर 4X का 5 में करेंगे तो पहले 4X का 2X में तो लिख लो 2X लिख लिए multiply ये 4X अब 4X का करेंगे किसमे 5 में पिलस ये वाला पिलस और 5 multiply ये 4X अब मान लो 4X नहीं है तो ये माइनस 3 है कितना है यहां माइनस का बहुत ही ध्यान रखना है माइनस 3 का multiply अब करेंगे किसमे 2X में तो 2X multiply माइनस 3 ठीक है इसके बाद माइनस 3X का करेंगे किसमें पिलस 5X में सुरी पिलस 5 में पिलस 5 multiply माइनस का 3 multiply माइनस का 3 यहां देखिए माइनस है यह याद रखेंगे यहां माइनस है 3 का ठीक है यह जोई 3 है यह माइनस का है अब चलिए इसको आंगे solve करते हैं अभी देखिए फिर से 4 का 2 में होगा 4 2 जा 8 और X की पावर 1 X की पावर 1 होती है तो multiply हो रहा है इसलिए X की पावर 1 और 1 add हो गई तो X की पावर 2 हो गया पिलस 4 का 5 में 4 5 जा 20 और X यह रहेगा अब देखिए पिलस अब यहां पर हमने पिलस लिख लिए है लेकिन क्या करेंगे अब माइनस का 3 है और माइनस का 3 का multiply होना है पिलस का 2 में तो क्या आएगा यहां पर माइनस और पिलस का multiply होने पर माइनस का sign आएगा किसका sign आएगा माइनस का तो यह पिलस आपको नहीं लिखना है यह बात बहुत ही दिखान रखनी है माइनस का 3 का multiply पिलस 2 में हो रहा है इसलिए यहां माइनस और पिलस से multiply होकर माइनस आएगा और 3 टू जा 6 और यह x रहेगा यहां पर भी इसी तरीके देखिए पिलस का 5 है और multiply माइनस के 3 से है तो माइनस का multiply पिलस 5 में है तो माइनस का multiply जब पिलस में करोगे तो आएगा माइनस और 3 फाइब जा 15 इसके बाद देखिए 8 x square यह ऐसी 8 x square ऐसी लिख लिया फिलस 20 x और यह 6 x 20 में से 6 x subtract हो रहा है यह कितना बचा 14 x 14 x बचा माइनस यह बचा 15 यह आपका answer हो गया वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा एक आपके लिए question जिसका answer आपको अभी इसी बक्त कमेंट में देना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा एक आपके लि के लिए बताइएगा क्या होगा answer यह रहां आपके लिए question क्या है question question है 5 x की power 2 multiply 3 x की power 7 option आपके सामने है कौन सा option सही होगा आपको comment box में लिखना है 15 x की power 6 option b 15 x की power 9 option c 15 x option d 15 x की power 2 तो यह question है यह आपके answer है सही answer a b c d इन में से एक है सही answer को आपको comment box में लिखना है चैनल को वेटा सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि यहां पर मिलते हैं आपको math की tricks और concept से सिखा जाते हैं question तो like subscribe और bell icon को press जरूर कर लीजिएगा जल्दी मिलते हैं next video में